साथ हैं और हमारे साथ ही रहेंगे, मिल करके इस देश के लिए, संस्कृति के लिए कुछ बड़ा कर करके दिखाएंगे।
नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। अंधविश्वास फैलाने के आरोपों से घिरे bageshwar dham sarkar यानी पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री अचानक पहुंचे हरिद्वार, बाबा रामदेव के द्वार और हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए मांगा उनका साथ। फिर क्या मिला जवाब? तो सबसे पहले आप वीडियो में देखेंगे कि किस तरीके से हरिद्वार पहुंचे धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री, वहां की का जो नज़ारा है, वहाँ की जो प्राकृतिक छटा है उसका आनंद ले रहे हैं। बालकृष्ण भी साथ में हैं और इस दौरान उनसे गुफ्तगू भी कर रहे हैं।
आए थे तो हमें पता चलता रहता है, क्योंकि समाज सब मीडिया से जुड़ा, आप भी जानते हैं कि कोई व्यक्ति एकदम अचानक अदृश्य नहीं होता है, पर उसका कार्य सिर्फ मीडिया नहीं होता है। मीडिया के अतिरिक्त जो हमारे मुख्य दायित्व और कर्तव्य हैं, उन कर्तव्यों का निर्वहन करना वो हमारा असली कर्तव्य है। उसी असली कर्तव्य के लिए भाई हमारे यहाँ पर इस हिमालय क्षेत्र पे अभी हम आए हैं, अब यहाँ से जाएंगे, कर्तव्य का करेंगे। तो बाबा तो यहीं थे, यहीं हैं, यहीं रहेंगे और हमारे साथ हैं और हमारे साथ ही रहेंगे। मिल करके इस देश के लिए, संस्कृति के लिए कुछ बड़ा कर करके दिखाएंगे।
आचार्य बालकृष्ण ने कहा कि देश को बेहतर राष्ट्र बनाने के लिए धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को हमारा साथ है। हमारा मार्ग अलग है पर विधा और लक्ष्य एक है। उनका यहाँ आना सुखद रहा। आचार्य बालकृष्ण ने पत्रकारों को बताया कि धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री शुक्रवार दिन भर उनके साथ रहे और उन्होंने उत्तराखंड के विभिन्न स्थानों का भ्रमण किया। उनसे सनातन संस्कृति को लेकर के बातचीत हुई। धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री कुछ देर दिव्य योग मंदिर में रुकने के बाद दिल्ली होते हुए छतरपुर के लिए रवाना हो गए। पूछे जाने पर धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने आचार्य बालकृष्ण को अपना बड़ा भाई बताते हुए कहा कि उन्हें उत्तराखंड और हरिद्वार आने पर बहुत अच्छा लगा। पतंजलि योगपीठ योग गुरु बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण सहित सभी प्रमुख सनातन धर्म आचार्यों से देश को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए सहयोग मांगा। bageshwar dham में 13 फरवरी से 19 फरवरी तक होने वाले महायज्ञ के लिए प्रमुख धर्माचार्य संत महंत को आमंत्रित करने के उद्देश्य से वो उत्तराखंड हरिद्वार आए थे। उन्होंने योग और आयुर्वेद के संवर्धन में योग गुरु बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण पतंजलि योग पीठ के कार्यों की सराहना भी की। मध्य प्रदेश के छतरपुर स्थित bageshwar dham के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री शुक्रवार को पतंजलि योग पीठ के वेद लाइफ निरामयम सेंटर भी पहुंचे। उन्होंने पतंजलि पीठ के महामंत्री आचार्य बालकृष्ण से मुलाकात की। उन्हें योग गुरु बाबा रामदेव को bageshwar dham आने का न्योता दिया।
और उसके बाद फिर वो शाम को दिल्ली होते हुए छतरपुर के लिए निकल गए। पतंजलि योगपीठ के महामंत्री आचार्य बालकृष्ण ने इस मुलाकात के दौरान धीरेन्द्र शास्त्री को छोटा भाई बताया और कहा कि धीरेन्द्र शास्त्री वैदिक सांस्कृतिक सनातन परंपरा को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, अपने तरीके से ये काम कर रहे हैं। bageshwar dham के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री इन दिनों सुर्खियों में है। वजह यह है कि जब वो नागपुर गए थे तो उन पर अंधविश्वास फैलाने का आरोप लगा और ये भी आरोप लगा कि वो दो दिन पहले कथा खत्म करके चले गए डर के मारे, लेकिन रायपुर ने उन्होंने दिव्य दरबार लगा करके चैलेंज को स्वीकार किया। कैमरे के सामने अपने अंदाज में जो कुछ हुई वो जानते हैं, समझते हैं, सब बताया, लेकिन विवाद अभी खत्म नहीं हुआ है। इसी बीच उन्होंने ये उद्घोष भी कर दिया सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर कि उन्होंने कहा था कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। उन्होंने अपना, यानी कि धीरेन्द्र शास्त्री ने अपना नारा बनाया कि तुम मेरा साथ दो, मैं इसे हिंदू राष्ट्र बनाऊंगा। और उसी कड़ी में अब ये यहाँ पहुँचे थे। संत महात्माओं को आमंत्रित कर रहे हैं क्योंकि तेरह से उन्नीस फरवरी तक bageshwar dham में महायज्ञ हो रहा है। देखते हैं कि आगे आगे होता है क्या। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar। Thank you.